Hi, my name is Ashish Parashar. Welcome to Magnet Brains. इस lecture में हम पढ़ेंगे Development of Embryo. Development of Embryo जो है, दो प्लांट में बहुत जादा important है पढ़ना. First one is Dicot and another one is Monocot. अगर देखा जाए तो दोनों का development काफी कुछ similar है. कुछ जगाओं पर difference होते हैं, मैं उन differences को भी अच्छे समझाओंगा. स्टार्ट करते हैं में Dicot, in endosperm, zygote undergo a resting phase. ये line मैंने last lecture में भी बताई थी, बहुत जादा important है, कई बार पूछी गई है कि zygote जो है एक छोटा सा resting phase undergo होता है, छोटा सा resting phase में रहता है. क्यों? क्योंकि थोड़ा सा endosperm जो है, वो पहले बन जाए, उसके बाद वो develop होना start करेगा. जो first division है, अब actually में ये सारी चीज़ें जो हैं, वो सारी की सारी आपकी diagram के through समझने वाली हैं. मैं बस एक बार आपको समझा देता हूँ, ताकि आपको चीज़े clear हो जाए, वरना ये बागी की सारी चीज़े सिर्फ diagram basis पे हैं और एक बार में समझ में आने वाली है, आपको इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा, कि tough है या समझ में नहीं आ रहा है. बात ये रहेगी कि हम basic concept से move करेंगे, ये वाली diagram अभी ध्यान मत देना, सबसे पहले basic चीज़ों पे ध्यान दो, जो एकड़म ही basic होती है, for example, यहाँ पे हम बात करते हैं, कि embryo sex जो है, उसका structure, बागी सब चीज़े degenerate हो जाएगी, for example, synergy, antipodals, बचेगा क्या, एक बचेगा पूरा का पूरा endosperm, बहुत ही basic बता रहा हूँ, बहुत जादा conceptual बता रहा हूँ, conceptual जब पढ़ोगे, तभी काम बनेगा, यहाँ पे आपका जो था, होता है, वो होता है, एक transverse division होता है, और उस transverse division की वज़े से, यह normal cell है, यह embryo है, यही वाला embryo है, जहाँ पे यह लिखा हुगा है, transverse division होगा, और transverse division से, यह actually में फर्क यह ही है, अब पता है, हमको बेवकूब बनाने के तरीके इस तरह से होते हैं, कि एक तरफ तो यह माइक्रोपाइल और चलाजा के format में हमको बेवकूब बना लेते हैं, for example, जिस तरफ embryonal cell होगा, उसको हम चलाजा end बोलेंगे, और जिस तरफ suspensor cell होगे, उसको हम embryonal cell बोलेंगे, ये चीज़ समझ आई न, सवाल उठता है, सर क्यों, ये चीज़ आपको कैसे समझ आई, actually में terminology में हमको फसने की जरुत नहीं, मैं बताता हूँ, direct concept, क्या होता है, यहाँ endosperm है, पूरे इस एरिये में क्या है, endosperm, और endosperm हमको किसको देना है, embryo को, तो obvious सी बात है, जो endosperm की तरफ divide होगा, उसी को, endosperm की तरफ जो divide होगा, उसी को हम embryonal cell बोलेंगे, क्योंकि उसी को food गी जरुत है, ये चीज़ समझ आई, बहुत ही basic concept, एक cell है, divide होना था, क्या बोला मैंने, एक cell है, divide होना था, ठीक है, बहुत basic concept से काम करेंगे हम, कोई जल्दबाजी नहीं, ये एक cell है, इसको divide होना था, ठीक है, ये ये वाला, इसको divide होना था, तो अब पूछा ये है, कि एक suspensory होगा, एक embryonal होगा, कौन सा suspensory, कौन सा embryonal, मैंने बोला, ये embryonal है, और दूसरा cell suspensory होगा, कारण ये है, embryonal जो है, उसी को, हमको खाना देना है, तो वो endosperm की तरफ divide होगा, और ये उपर चलता जाएगा, तो ये बहुत ही basic सा concept है, जिसको आप समझ सकते हो, twist यहाँ पर यह होता है, कि ये लोग just इसका ultra बना देते हैं, diagram, चलाजा वाले को इनने नीचे बना दिया, और micropile वाले को उपर बना दिया, तो बच्चे जो ह ये direction में confused हो जाते हैं, वो हमेशा परिशान रहते हैं, तो इसलिए मैं मना करता हूँ, ये वाले diagram इस तरह से मत देखा करो, देखने का तरीका basic concept लगा, तो देखो आप क्या होगा, अब सीम वही process होगी, जो यहाँ पर दिखाई हुई है, बस आपका जो direction है, वो थोड़ा स इस तरह से आपको समझना, for example, मैंने ये बोला कि division हो गया, division होने के बाद दो cell बनेंगे, लेकिन ये दोनों cell आपस में divide नहीं हुए, divide मतलब समझ रहे हो ना, आपस में अलग-अलग नहीं हुए, ऐसे chip के हुए, ये वाली situation, नीचे का जो cell है, actually मैं, और एकदम भी basic से अग आपको ये समझ आ गया होगा, तो theories चालू करते हैं, क्योंकि oosphair बनाना पड़ेगा, आपको चीज़े समझानी पड़ेगी, तो basic start करते हैं, तो सबसे पहला जो cell बनेगा, actually मैं क्या था, जो embryonal zygote था न, zygote embryo बना, embryo बनने के बाद वो थोड़ा सा food उसने absorb किया, और swell हो जिसको suspensor cell बोला, एक उपर का cell होगा, जिसको हमने embryonal cell बोला, ठीक है, next, अब दुबारा से diagram पर आते हैं, ये basic खतम हो गया, दुबारा से diagram पर आते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा conceptual है, पूरा का पूरा diagram based है, तो कुल मिला के next जो step होगी, उसमें क्या होगा, अब इसका मु पूर चीए, तो ये और आगे grow करेगा, और आगे बढ़ेगा, सबसे बड़ी problem मेरी ये ही रती है, हमेशा, कि इनका जो diagram है, ये अगर सीधा बना होता, तो मेरे ख्याल से चीज़ ज़्यादा आसान होती, बजाए कि यहाँ पर इतना complex बनाने के, ठीक है, तो अपन आगे अ suspensor, क्यों, क्योंकि मैं ये micro pile और इसको चलाजा बोल रहा हूँ, ठीक है, तो ये suspensor cell था ना, ये ही थोड़ा सा, एक बोलते ने, क्योंकि इसको base बनाना है, तो थोड़ा फैल गया, थोड़ा सा क्या हो गया, फूल गया, और इसी को मैंने hostel cell का नाम दे दिया, क्यों, क्योंक अच्छा रहेगा, कि आप दूसरे कलर से देखो इसको ये रहा embryo, ठीक है, ये develop होता जा रहा है, ये जैसे जैसे ऊपर चलता जा रहा है, पूरा endosperm जो है, अपना consume करते जा रहा है, suspensor cell का इकलोता काम है, कि जो embryo है, उसको food तक पहुँचाना, और आप देख रहे होगे suspensor cell में लगाता division हो रहे है, ये आपका embryo वाला portion है, जो violet कलर से है, और ये hostile cell जो की base बना रहा है, ठीक है न, ये base है, ये base है, ये भी base है, और ये भी base है, ये चीज़ समझा है, ये बहुत basic सी चीज़ है, ये जो है, ये food absorb करता जा रहा है, और divide होता जा रहा है, सवाल ये बताओ, suspensor cell में division कैसा होगा, embryonal cell में division कैसा होगा, मैंने बोला, suspensor cell में division होगा, वो transverse होगा, आपने बुचा सर, क्यों होगा, transverse concept समझाओ, transverse होने का कारण ये है, कि आप ध्यान से देखो, transverse मतलब ऐसा-ऐसा division, number of layer बढाने, number of layer बढाने, इस क्या होगा, दो cell, divide होगे 4 हो embryo को पूरा food मिलते रहना चाहिए, ये चीज़ समझ आई ही ना, लेकिन embryo में कैसा होगा, embryo में division होगा, vertical, embryo में division कैसा होगा, ऐसा, vertical, vertical division होगा, तो उससे क्या होगा, ये देखो, देख रहा न, vertical division हो रहा है, यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको diagram होता clear नहीं होगा, नहीं त क्या होगा, आज पास के जो इसका food material है, वो खतम हो रहा है, क्यों, क्योंकि आज पास के तो उसने पूरा cover कर लिया है, ठीक है, ऐसा goal stage थी, और goal stage में इसने आज पास के अपने पूरा खतम कर लिया है, तो अब ये क्या करेगा, क्योंकि ये dichot है, ये मत भूलाँ, क्या है d यानि कि दो-Corty-Laden, तो अब ये एक-एक location से बाहर निकलना चालू करेगा, तो ये सा बिल्ली जैसा नहीं दिखेगा, थोड़ी दिर बाद, just थोड़ी दिर बाद, heart shape देखना चालू हो जाएगा, just थोड़ी दिर बाद, यह embryo की और उसका आने का कारण यह है क्योंकि यह embryo जो है वो dicot है तो दो cotyledon होने इस वाले area को हम plumule बोल देंगे ठीक है और यह दो उसके cotyledon तो थोड़ी दिर और develop होगा बहुत सारा development होने के बाद कुछ इस टाइप का structure होगा suspensory cell ऐसे ही होंगे hostile cell ऐसे ही होंगे radical जो है वो यह उपर वाला portion बनाने का काम करेगा यह वाला जो area होगा radical बनाने का काम करेगा cotyledon यह उपर वाला जो portion है यह बना लेंगे next अगर आप से कोई सवाल पूछे क्योंकि इस cell के उपर एक बार सवाल आ गया था इसको hypophysial cell बोलते हैं ठीक है यहाँ पे शायद labeling भी होगी इदर ही कहीं नहीं होगा तो वहाँ पे लिखा होगा ठीक है तो यह basic सी चीज होती है जो आपको at least आनी चाहिए तो इसको पढ़ लेते हैं एक बार ठीक है तो उस फेरता डिवाइड हो गया था उसके बार transverse division होगा हाइपो बेसल सेल जिसका मैंने नाम बताया था जस्ट उसके नाम हाइपो बेसल सेल होता है जो हाइपो कोटायल है और एपी बेसल सेल है वो आपके कोटिलेडन्स बनाने का काम करते है एक बार में समझ में आने वाली है एक प्लिम्यूल और रेडिकल को कनेक्ट करने के लिए प्लिम्यूल और रेडिकल को कनेक्ट करने वाली जो लाइन होती है ना वही एम्प्रियोनल एक्सेस होती है जो कुल मिला के plumule और radical को connect कर रही है, एक line में खीच रही है ठीक है, ये चीज़ समझ में आई न, तो embryonal axis क्या है, axis present between plumule and radical is called embryonal axis, इसको tygulum भी बोलते हैं और ये main embryonal axis भी कहलाती है तो only micropyle of ovule remain unchanged and also present in seed, जैसा कि मैंने बताया था न, oxygen transport का काम करेगा, ये अच्छा point है कुछ fruit में parthenokarpy होती है, useless होती है, अब ये एक ऐसा question है जो एक बार आ गया था इसलिए मैंने इसको include किया, एक बार पूछा गया था है Ames में, कि वो कौन सा fruit है, जिसमें हम parthenokarpy करवाएंगे, तो हमारा ही नुकसान है pomagranite, क्योंकि parthenokarpy मतलब seed हटा दो, और आपके अनार में होता ही क्या है, पूरे seed होते है, तो पूरा seed गया बोजाएगा, तो where is the pulp वाला गाना काते रह जाओगे बस तो ये चीज़ समझ में आई ना, अगर किसी fruit में सिर्फ seed है, और उसी को खाया जाता है, जैसे अनार, तो आप parthenokarpy करके उसके सारे seed ही हटा रहे है, उसकी बीजे ही हटा रहे है, तो उस fruit में कुछ बचेगा भी नहीं तो ये dicot का development था, same as monocot का development होता है, बहुत सारे similarity होते हैं, कुछ बस एक दो छोटे-मोटे difference होते हैं, और अगर मैं आपको बताओं, तो आपको इसका development पढ़ने की ज़रत नहीं है, आपको ये diagram memorize करने की ज़रत है, ये diagram आपको पूरा आना चाहिए जो monocot का diagram है, ये पूरा आना चाहिए, पता नहीं, पचासो बार ये पूछ लिया गया है, कि monocot के cotyledon का नाम क्या है, that is scutellum, यह फिर ये पूछ लेते हैं, कि grass के cotyledon का नाम बताओ, क्योंकि grass family में ये पाया जाता है, monocot का example है, पचासो बार question आए, एक second इसका cotyledon ह जो ill develop होता है, that is epiblast, तो ये diagram ultra important है, NCRT का diagram में पचासो बार आ चुका है, यहां तक आप देखोगे, सारी चीज़े सेम है, बस फर्क इतना होगा, कि ये जो plumule और cotyledon से हैं, ये plumule इस टाइप से कुफ बहुत जादा develop हो जाएगा, जो embryo है, वो बहुत जादा develop हो बागी इसमें कोई खास difference देखने को नहीं मिलेगा, छोटे मोटे differences रहते हैं monocot के अंदर और dicot के अंदर development में, आपको अगर मैं personally suggest करूँ, तो monocot का development नहीं पूछा जाता है, मत याद करना, यहां तक का development पूछा जाता है, ये भी पूछा जाता है, कि heart shape embryo किस में मिलता ह है, तो heart shape embryo dicot में मिल रहा था न, जैसे कि मैंने बताया था आपको, heart shape embryo dicot में मिल रहा था, तो ये question बहुत जादा important है, monocot के उपर सिर्फ ये scutalum और उसका embryonal seed है, seed के अगर मैं बात करूँ proper, तो उसके उपर question आता है, इन से related कोई भी question नहीं बनता है, ये दोनों का एक ovule seed बनाता है, ovary की wall pericarp, pericarp, fruit के उपर की wall, integument seed coat बनाते है, outer testa बनाता है, inner tagman बनाता है, newcellus most important, degenerate हो जाता है, लेकिन जिसमें present है, perispum, zingabaracy, black pepper beet, याद है न, excel embryo बनाता है, secondary nuclear sendospum बनाता है, synergid endipodal degenerate हो जाते है, चलाजा और heelum जो है, वही रहते है, funicle जो है, stock of the seed और micropyle, micropyle ही रहता है, तो ये दोनों चीज़े याद होनी चाहिए आपको, next, कौन कितनी ploidy level का है, ये इसलिए important है, क्योंकि कई बार ploidy level के questions आने लगे हैं, पूछने लगे हैं, आजकल, recent है, zygote 2N होगा, embryo 2N होगा, endospum 2N होगा, समझने वाली बात ये है, कि सिर्फ ये एक endospum है, जो 3N है, ठीक है, और उसका भी कारण में आपको समझा चुका हूँ, तो सिर्फ endospum 3N है, बाकि ये जितने भी structure लिखे हुए है, ये आप खुद note कर लेना, ये सारे के सारे structure 2N होगे, क्योंकि ये plant का पार्ट है, इसलिए 2N होगे, endospum के साथ triple fusion हुआ था, इसलिए वो 3 तो, पाकि आप male gamit देखो, synergid देखो, antipodals देखो, excel देखो, polar nucleae देखो, सारी चीज़े maximum, जो है embryo sec वागेरा, ये सब N है, polar nucleae जो है N plus N है, क्योंकि दो होती है polar nucleae, इसलिए, तो ये भी आप खुद note down कर लेना, बहुत simple है, बहुत easy है, तो I hope आपको ये video पसंद आये होगा, अगर पसंद आये तो जरूर लाइक करें, thank you